नमस्कार मित्रों, आप सभी का Om digital study के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर एक बार पुनः बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। इस सेशन में हम राजस्थान की पॉलिटी का टॉपिक वाइज डिस्कस कर रहे हैं। आज के सेशन में हम पढ़ेंगे राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग के बारे में। जब स्टार्टिंग में हमारा जो ये सेशन है, ये स्टार्टिंग में हम प्रमुख जो आयोग हैं उन आयोग के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। पिछले सेशन में हमने मानवाधिकार आयोग, उसके बाद में लोकायुक्त, उनके बारे में डिस्कस किया। तो आज हम मेनली डिस्कस करेंगे एक महत्वपूर्ण जो आयोग है, संवैधानिक आयोग है, राज्य निर्वाचन आयोग, स्टेट इलेक्शन कमीशन के बारे में। तो राज्य निर्वाचन आयोग की अगर बात करें तो ये क्या करता है, जो स्टेट आपकी लोकल बॉडीज़ हैं, जिसमें कि जो आपका रूरल लोकल सेल्फ गवर्नमेंट और आपका अर्बन लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है, इनके चुनाव करवाने का जो कार्य है ये पूरा दायित्व है स्टेट इलेक्शन कमीशन का है। तो इस स्टेट इलेक्शन कमीशन एक प्रकार का आपका संवैधानिक निकाय है। तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन के माध्यम से जो स्थानीय निकायों को एक संवैधानिक जो स्टेटस है वो प्रदान किया था, उसी के साथ साथ में इसके निर्वाचन के लिए एक आयोग का भी है वो गठन किया गया। तो इस आयोग के बारे में हम है वो कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे, इससे संबंधित किस प्रकार से परीक्षाओं में सवाल पूछे गए हैं, आगामी भी कैसे सवाल पूछे जा सकते हैं। वैसे ये छोटा सा टॉपिक है, लेकिन सवाल है वो काफ़ी इसमें दो तरीके से पूछे जा सकते हैं। एक तो आपके यूएलबी से और आपके मेनली बात करें तो जो पंचायतें हैं उनसे रिलेट करके सवाल पूछा जा सकता है। एक इस आयोग पर्टिकुलर आयोग के संबंध में भी सवाल पूछा जा सकता है। तो देखिए, इनके हम संवैधानिक प्रावधानों के भी बारे में बात करेंगे और इसके अलावा इनके अध्यक्ष सदस्य इनके बारे में भी कुछ चर्चा है वो जरूरी है वो करेंगे। तो पहला जो सवाल है इसमें कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के का शीर्षक है स्थानीय स्वशासन के लिए निर्वाचन, पंचायतों के लिए निर्वाचन, राज्य निर्वाचन आयोग या नगर पालिकाओं के लिए निर्वाचन। तो ये जो सवाल है ये आपका थोड़ा सा एक असमंजस की स्थिति में डाल सकता है। राज्य निर्वाचन आयोग हम ज़्यादातर पढ़ते हैं कि कहाँ पर है, दो सौ तैंतालीस के में है, लेकिन दो सौ तैंतालीस के में अक्षर से क्या लिखा हुआ है, और मोस्टली आरपीएससी और कर्मचारी चयन बोर्ड भी ये सवाल है वो काफ़ी ज़्यादा पूछता है कि कॉन्स्टिट्यूशन में उसका पर्टिकुलर जो नाम है, शीर्षक है और टाइटल क्या दिया गया है। तो देखिए दो सौ तैंतालीस में अगर बात करें जो आपका लोकल बॉडीज़ है उनको अगर थोड़ा सा हम समझने का प्रयास करते हैं, भारतीय संविधान में दो संवैधानिक जो संशोधन महत्वपूर्ण है वो हुए हैं। एक तो आपका बात करें तो तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन है, ठीक है, सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, और एक है सेवेंटी फोर्थ। तिहत्तरवां जो संवैधानिक संशोधन है इसे तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ बानवे के नाम से भी जाना जाता है, और इसे भी तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ बानवे के नाम से जाना जाता है। यह जो आपका कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ है इसमें आपका क्या किया था कि जो आपका ग्रामीण स्थानीय सुशासन है, उस ग्रामीण स्थानीय त्रिस्तरीय जो आपका ग्रामीण स्थानीय सुशासन है इनके महत्वपूर्ण इनमें है वो प्रावधान किया गया है।
और इसी तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के तहत भारत में संविधान में एक नया भाग है वो जोड़ा गया था, भाग नौ, ठीक है। और इसके तहत एक नया भाग जोड़ा गया था नौ ए, और इसमें भाग नौ जोड़ करके ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई और इसी ग्यारहवीं अनुसूची के तहत उनतीस विषय हैं वो आपके किसको दिए गए थे, स्थानीय पंचायतों को उनतीस विषय है वो दिए गए हैं कार्य कि ये ये काम आपको है वो करने हैं। और इसमें आपकी चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के तहत भाग नौ जोड़ा गया और इसमें आपकी बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई, ट्वेल्थ शेड्यूल है वो जोड़ा गया। और इसमें है वो अठारह जो कार्य है वो आपको नगर पालिकाओं के लिए, म्यूनसिपलिटीज़ के लिए अठारह काम है वो दिए गए कि ये ये कार्य आप लोगों को करने हैं, ठीक है। इसके साथ साथ में तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन की अगर बात करें तो इसमें अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस से दो सौ तैंतालीस ओ तक है ये टोटल अनुच्छेद है वो इसमें जोड़े गए हैं। और इसमें अगर नौ ए में बात करें तो इसमें दो सौ तैंतालीस ओ के बाद में कौन सा आता है पी, तो दो सौ तैंतालीस पी से दो सौ तैंतालीस जेड जी तक आपके टोटल अनुच्छेद है वो इसमें है। तो इन अनुच्छेदों में आपका मेनली लोकल बॉडीज़ का है वो प्रावधान किया गया है, ग्रामीण स्थानीय स्वशासन, नगरीय स्थानीय स्वशासन। जब तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन में दो सौ तैंतालीस से दो सौ तैंतालीस ओ जो जोड़े गए थे उसमें दो सौ तैंतालीस के है, उस दो सौ तैंतालीस के में है वो क्या प्रावधान किया गया है कि पंचायतों के लिए निर्वाचन, इसका है वो टाइटल रखा गया है। राइट आंसर है वो दो हो जाएगा। और इसी पंचायतों के लिए निर्वाचन में कहा गया है कि पंचायतें हैं, उन पंचायतों के लिए निर्वाचन का कार्य है, उसका निर्वाचन का कार्य है, उसका सुपरिटेंडेंट यानी कि निरीक्षण, निदेशन और सारा जो काम होता है निर्वाचक नामावली इत्यादि तैयार करने का, वो सारा का सारा काम निर्वाचन आयोग का जो प्रमुख है निर्वाचन आयुक्त वो करेगा और उस निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाएगी। उसकी सेवा शर्तें, पदावधि इत्यादि क्या होगी ये राज्य सरकार है वो उनको निर्धारित है वो करेगी। राज्यपाल आपका समय समय पर अधिसूचना जारी करके इनके बारे में है वो प्रोविजन करेंगे। तो ये बात है वो दो सौ तैंतालीस के में कही गई है। तो हमें पूछा गया है इनका टाइटल क्या है, शीर्षक क्या है, तो शीर्षक है राज्य यानी कि पंचायतों के लिए निर्वाचन आयोग, ठीक है। और यही बात है नगर पालिकाओं के लिए। तो नगर पालिकाओं के लिए अगर बात करें तो नगर पालिकाओं के लिए निर्वाचन है ये भारतीय संविधान के दो अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जेड ए में ये बात कही गई है, ठीक है। जेड ए में क्या कहा गया है, नगर पालिकाओं के लिए इलेक्शन, और इसमें कहा गया है पंचायतों के लिए इलेक्शन, ठीक है, दो सौ तैंतालीस के। तो ये बात है, आपको इस टाइटल क्या है वो ध्यान में है वो रखना है। आगे अगले सवाल की ओर डिस्कस करेंगे हम। राज्य निर्वाचन आयोग का गठन कब हुआ? तो ये जो गठन है वो कब हुआ? तो गठन की बात करें तो तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम है ये पूरे देश में कब प्रवृत्त हुआ था? तो 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को ये पूरे देश में तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन लागू हो गया और राजस्थान में ये लागू हुआ था 24 सॉरी तेईस अप्रैल राजस्थान में कब लागू हुआ था? तेईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को। ठीक है, देश में लागू कब हुआ? संविधान में संशोधन प्रवृत्त कब हुआ? तो वो हो गया था आपका 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को। और इसमें ये कहा गया, ये प्रोविजन किया गया कि अगले एक साल के भीतर भीतर सभी जो राज्य सरकारें हैं वो इस आपका तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के अधीन अपने नियम इत्यादि बना करके इनको इम्प्लीमेंट करने का कार्य करेंगे। तो राज्य सरकार ने इसको राजस्थान में एक साल के अंदर अंदर ही, यानी कि 24 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे से पहले ही, एक दिन पहले ही इनको क्या कर दिया था, आपका इम्प्लीमेंट है वो कर दिया था। ठीक है, और इसके बाद में एक जुलाई यानी कि जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में क्या किया था, जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में आपका राज्य निर्वाचन आयोग का भी गठन है वो कर दिया गया था। किसके लिए? आपके पंचायतों के इलेक्शन कार्यों को निष्पादित करने के लिए, संपादित करने के लिए। तो जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में राज्य निर्वाचन आयोग का गठन हुआ। गठन कब हुआ? तो जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में। एक जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में इनके पहले अध्यक्ष ने है वो क्या किया था, कार्यभार ग्रहण है वो कर दिया। तो ये आपको ध्यान में रखना है। गठन कब हुआ? तो जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में। कौन से आर्टिकल के तहत? तो आर्टिकल दो सौ तैंतालीस के के तहत। ठीक है, नेक्स्ट है राज्य निर्वाचन आयोग चुनाव संपन्न करवाता है तो किसका चुनाव करवाता है? विधानसभा के, पंचायती राज संस्थाओं के, नगरीय निकायों के या राजस्थान राज्य सभा सदस्यों के। तो अगर बात करें तो आपके ये निर्वाचन किसके करवाते हैं? तो निर्वाचन आपके लोकल बॉडीज के करवाते हैं। और लोकल बॉडीज राजस्थान में कितने, दो टाइप की हैं। एक तो राजस्थान में पंचायती राज संस्था है और एक है आपके नगरीय निकाय हैं। तो दो और तीन राइट आंसर है वो हो जाएगा। तो स्टेट जो इलेक्शन कमीशन है ये केवल आपका लोकल बॉडीज़ के ही चुनाव करवाने के लिए इसका गठन किया गया है। विधानसभा के विधायकों के जो चुनाव हैं, संसद सदस्यों के जो चुनाव है, राज्यसभा के जो चुनाव है, इनका और इनका कोई राज्य निर्वाचन आयोग का कोई लेना देना नहीं है। उनका जो चुनाव है वो भारत निर्वाचन आयोग करवाता है। ठीक है, जो अभी जो चुनाव इत्यादि हो रहे हैं तो ये जो चुनाव है वो भारत निर्वाचन आयोग के अंडर में है वो हो रहे हैं। ठीक है, तो राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग का कार्य है लोकल बॉडीज के इलेक्शन करवाना। नेक्स्ट, राज्य निर्वाचन आयोग एक है, तो राज्य निर्वाचन आयोग कैसा है? एकल सदस्यीय, द्विसदस्यीय, बहुसदस्यीय, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो राज्य निर्वाचन आयोग एक एकल सदस्य, सिंगल मेंबर आपका कमीशन है। इसमें एक ही सदस्य होता है और उसको निर्वाचन आयुक्त के नाम से, इलेक्शन कमिश्नर के नाम से है वो जानते हैं। ठीक है, आगे है राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग का गठन है वो हुआ कौन से आर्टिकल के तहत इसका है वो गठन है वो हुआ है? दो सौ ओ या आई, जे या के, तो दो सौ तैंतालीस के के तहत है वो इसका क्या हुआ है, गठन है वो हुआ है। दो सौ तैंतालीस के के साथ में दो सौ तैंतालीस जेड ए भी इसमें इसका है वो नगरीय निकायों के लिए निर्वाचन की बात है वो इसमें भी कही गई है। नेक्स्ट है राज्य राजस्थान राज्य में नगरपालिकाओं के सभी निर्वाचनों में अधीक्षण, निर्देशन तथा नियंत्रण की शक्तियां भारत के संविधान के अंतर्गत राज्य निर्वाचन आयोग में निहित हैं। तो ये बात है इसमें मेनली कही गई है कि राजस्थान राज्य में नगर पालिकाओं के लिए बात करें तो सभी जो आपके निर्वाचनों में अधीक्षण है, ठीक है, सुपरिटेंडेंट, इसके अलावा निर्देशन और आपका नियंत्रण है, कंट्रोल और जो आपका डायरेक्शन का अगर काम है, तो इसकी जो पूरी की पूरी जो पावर है वो भारतीय संविधान के कौन से आर्टिकल में राज्य निर्वाचन आयोग में आपकी निहित होगी, तो वो आपका कौन सा है, दो सौ तैंतालीस वाई ए, जेड ए, के या पी। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका दो सौ तैंतालीस जेड ए, दो सौ तैंतालीस जेड ए में ये बात है वो कही गई है, ठीक है। तो जेड ए में तो क्या हो गया, नगर पालिकाओं के लिए निर्वाचन, ठीक है। तो जेड ए का शीर्षक क्या है, नगर पालिकाओं के लिए चुनाव करवाना, उनका इलेक्टोरल रोल तैयार करना, उसका निर्देशन करना, उसका अधीक्षण करना, उसका सुपरिटेंडेंट करना, वो पूरा का पूरा काम है वो राज्य निर्वाचन आयोग का है। और दो सौ तैंतालीस के में यही काम है वो आपका जब आपके स्थानीय स्वशासन यानी कि पंचायती राज के जो चुनाव होते हैं उस समय निर्वाचन आयोग ये कार्य है वो मेंटेन करता है। तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा दो सौ तैंतालीस के क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर विकल्प में जो प्रश्न में नगर पालिका जो नाम दिया हुआ है, इसी नगर पालिका के स्थान पर अगर आपसे पूछ लिया जाता कि राजस्थान राज्य में पंचायतों के लिए सभी निर्वाचनों में अधीक्षण, निर्देशन तथा नियंत्रण की शक्तियां भारतीय संविधान के दो सौ तैंतालीस के के अंतर्गत राज्य निर्वाचन आयोग में निहित हैं, ठीक है। तो पंचायतें आती तो यहाँ दो सौ तैंतालीस के आ जाता, लेकिन नगर पालिका है इसलिए दो सौ तैंतालीस जेड ए आएगा, ठीक है। और दो सौ तैंतालीस पी में क्या है, तो दो सौ तैंतालीस पी में आपका परिभाषा दी हुई है, जो आपकी यू एल बीज हैं यानी कि शहरी स्थानीय जो निकाय है, नगर पालिकाएं हैं, इनकी परिभाषा है दो सौ तैंतालीस पी में दी गई है, ठीक है। और दो सौ तैंतालीस वाई ए तो कोई अनुच्छेद ही इसमें नहीं है, नगर पालिकाओं या स्थानीय स्वशासन से संबंधित है नहीं ऐसा कोई आर्टिकल भी। राजस्थान में प्रथम निर्वाचन आयुक्त है वो कौन थे, तो अमर सिंह राठौड़, एस के घोष, कांता भटनागर और श्री के के गोयल। तो राजस्थान के पहले जो इलेक्शन कमिश्नर थे वो अमर सिंह राठौड़ थे। कौन थे? अमर सिंह राठौड़। और इन्होंने एक जुलाई।
उन्नीस सौ चौरानवे को राजस्थान के पहले इलेक्शन कमिश्नर के रूप में क्या है, ये आपके पदभार है इन्होंने है वो ग्रहण किया था। श्री एस के घोष की बात करें तो ये आपके RPSC Rajasthan public service commission के प्रथम जो क्या थे, अध्यक्ष थे आपके श्री एस के घोष। कांता भटनागर के बारे में बात करें तो ये Rajasthan state human right commission की पहली क्या थी, अध्यक्ष थी। तो राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग की पहली अध्यक्ष कांता भटनागर। श्री के के गोयल की बात करें तो राजस्थान राज्य जो वित्त आयोग है, इस वित्त आयोग के पहले चेयरपर्सन कौन थे, के के गोयल थे। और वित्त आयोग का भी प्रावधान इसी लोकल बॉडीज वाले पोर्शन में किया गया है। कहाँ पर है, तो दो सौ तैंतालीस आई के तहत है वो वित्त आयोग का गठन है वो किया गया है। ठीक है, तो ये हमें इस वित्त आयोग के बारे में भी ध्यान में रखना है। आई में आपका क्या है, वित्त आयोग है। नेक्स्ट है, राजस्थान में प्रथम निर्वाचन आयोग आयुक्त श्री अमर सिंह राठौड़ की नियुक्ति किसने की? तो ये यहाँ पर एक समझने वाली भी बात है कि जो आपका इलेक्शन कमिश्नर हैं उनको अपॉइंटमेंट कौन करते हैं, तो उनकी नियुक्ति है वो हमारे राज्यपाल के द्वारा की जाती है। और उस समय राज्यपाल कौन थे, तो ये भी अगर आपको पता है कि उस पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन में उन्नीस सौ चौरानवे में राजस्थान के राज्यपाल के पद पर कौन पदस्थापित थे, तभी आप इसके ऐसे सवालों को है वो जवाब भी दे पाएंगे। तो उस समय बलिराम भगत है, ये राजस्थान के क्या थे, गवर्नर थे। ये आपके 1993 से 98 तक है ये राजस्थान के गवर्नर है वो रहे हैं। तो राइट आंसर हमारा बलिराम भगत हो जाएगा। तो सीधी तौर पर आपसे ये सवाल पूछा जा सकता है कि स्टेट इलेक्शन कमिश्नर को नियुक्त कौन करते हैं, तो नियुक्त करते हैं आपके गवर्नर। पद से हटाने की शक्ति है राष्ट्रपति के पास में। राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग के अध्यक्ष है वो कौन नहीं रहे हैं, एस डी उज्ज्वल यानी कि सांवलदान उज्ज्वल, इंद्रजीत खन्ना, राम लुभाया या एन आर भसीन। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा एस डी उज्ज्वल। सांवलदान उज्ज्वल है ये राजस्थान के क्या रहे हैं, मुख्य सचिव रहे हैं, राजस्थान के मुख्य सचिव और आरपीएससी के मेंबर भी रह चुके हैं एस डी उज्ज्वल, लेकिन राज्य निर्वाचन आयोग के अध्यक्ष के पद पर नहीं रहे हैं। इंद्रजीत खन्ना रह चुके हैं, राम लुभाया रह चुके हैं, एन आर भसीन रह चुके हैं। और भी जो लिस्ट है वो हम देख लेते हैं कि कौन-कौन आज तक राजस्थान स्टेट इलेक्शन जो कमीशन है इसके कमिश्नर के पद पर है वो रहे हैं। तो देखिए पहले जो रहे थे वो अमर सिंह राठौड़ है, ये रिटायर्ड आईएएस थे।
और 1 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को इन्होंने पदभार ग्रहण किया। 30 मार्च 2000 तक ये आपके इस स्टेट इलेक्शन कमीशन के कमिश्नर के पद पर है वो रहे। उसके बाद में दूसरे बने थे एन आर भसीन, ये 1 जुलाई 2000 से 10 अगस्त 2002 तक रहे। उसके बाद में इंद्रजीत जी खन्ना, तत्पश्चात ए के पांडे, उसके बाद में राम लुभाया, और राम लुभाया की अध्यक्षता में ही वर्तमान में जो आपके नए जिलों के गठन की कमेटी जो गठित की गई थी, ये इन्हीं की अध्यक्षता में वो गठित की गई थी। तो ये राम लुभाया आपके कौन है? पूर्व राजस्थान के अगर बात करें तो मुख्य निर्वाचन आयुक्त भी रह चुके हैं, ठीक है। तो राम लुभाया और इसके बाद में प्रेम सिंह मेहरा, एमए पॉलिटिक्स, इनकी ये जो है क्वालिफिकेशन है और 2017 से 22 तक ये रहे थे। और उसके बाद में मधुकर गुप्ता, ये रिटायर्ड आईएएस हैं और वर्तमान में आपके इलेक्शन कमिश्नर ऑफ राजस्थान है। 14 अगस्त 2022 को इनको है वो अपॉइंट किया गया था, ठीक है। तो ये मोस्टली आपके क्या है, रिटायर्ड आईएएस अधिकारी ही आपके हैं जो कि राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग के निर्वाचन आयुक्त है वो रहे हैं। तो ये आपको ध्यान में रखना है, इनकी लिस्ट इत्यादि। ये इस प्रकार से सवाल पूछा जा सकता है कौन नहीं रहे हैं, तब हमें पूरी तरीके से पता नहीं होता है, तब हमें इनको फाइंड आउट हम है वो नहीं कर पाते हैं। तो अच्छी तरीके से आपको ध्यान में रखना है। Amar Singh Rathore, N R Bhasin, Inderjit Khanna, A K Pandey, Ram Lubhaya, Prem Singh, Madhukar Gupta, ठीक है। नेक्स्ट है राजस्थान के मुख्य निर्वाचन आयुक्त का कार्यकाल क्या है। जो आपका चीफ इलेक्शन जो कमिश्नर होता है, इसका टेन्योर कितना होता है, कार्यकाल कितना होता है? छः वर्ष पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो, छः वर्ष बासठ वर्ष, पाँच वर्ष पैंसठ वर्ष, तीन वर्ष सत्तर वर्ष। तो इनकी जो आपका टेन्योर होता है वो पाँच वर्ष और पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो, तब तक इलेक्शन कमिश्नर अपने पद पर है वो बने रहते हैं, ठीक है। और नियुक्ति कौन करते हैं? राज्यपाल के द्वारा की जाती है। तो पाँच वर्ष और पैंसठ वर्ष की आयु और किसकी है? तो पाँच वर्ष और पैंसठ वर्ष की आयु हमने पढ़ा कि लोकायुक्त भी इतने ही समय तक अपने पद पर है वो रहते हैं, ठीक है, लोकायुक्त। दूसरी बात है तीन वर्ष और सत्तर वर्ष की किसकी है? तो तीन वर्ष और सत्तर वर्ष है वो Rajasthan state human right commission, Rajasthan राज्य मानवाधिकार आयोग है, ये आपका तीन वर्ष और सत्तर वर्ष की इसके आयुक्त यानी कि मानवाधिकार अधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की तीन वर्ष सत्तर वर्ष तक की होती है। और अगर बात करें छः वर्ष और बासठ वर्ष किसकी होती हैं, तो आरपीएससी के जो चेयरपर्सन है और मेंबर हैं, इसकी जो आपकी टेन्योर अगर बात करें तो इनका टेन्योर कितना होता है? छः वर्ष और बासठ वर्ष की आयु। छः वर्ष और पैंसठ वर्ष की आयु किसकी होती है? तो यूपीएससी के जो आपके चेयरपर्सन और मेंबर होते हैं उनकी जो टेन्योर है वो आता है छः वर्ष और पैंसठ वर्ष। तो ये भी आप लोगों को थोड़ा ध्यान में रखना है।
आगे राज्य निर्वाचन आयोग के बारे में निम्न कथनों पर विचार करना है। ये पटवार परीक्षा में पूछा गया सवाल है, तो देखिए आप इनको कंसिडर करना है आपको। पहला है कि राज्य की पंचायतों एवं नगर पालिकाओं के चुनावों के लिए निर्वाचन निर्वाचन जो सूची है, इलेक्टोरल रोल है, उनको ये प्रिपेयर करते हैं, तैयार करते हैं। किसके लिए? पंचायतों और नगर पालिकाओं के चुनावों के लिए, ठीक बात है। दो है पंचायतों एवं नगर पालिकाओं के लिए चुनाव संपन्न करवाते हैं, ये भी ठीक बात है। तीन है भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा प्रस्तुत निर्वाचन सूची का चयन और तैयार करने का कार्य। तो भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा प्रस्तुत जो निर्वाचन सूची है इसका चयन करना और उस पर कार्य करना स्टेट इलेक्शन कमिश्नर का कार्य है वो नहीं होता है, राज्य निर्वाचन आयोग का कार्य है वो नहीं होता है, उनका काम अलग है और हमारे राज्य निर्वाचन आयोग है वो काम उनका अलग है, ठीक है। तो वो भारत निर्वाचन आयोग है वो देखते हैं। यहाँ पर जो आपका है वो एक और दो है, यानी कि ये केवल और केवल आपके पंचायती राज संस्थाओं से संबंधित और नगर पालिकाओं से संबंधित जो भी मुद्दे होते हैं उनके चुनाव की बात करें, उसके चुनाव पर आपका निर्देशन की बात करें, सुपरिटेंडेंशन की बात करें, तो वो सारी की सारी इलेक्टोरल जो मतदाता सूची है वो तैयार करने की बात है। उनको जो आपके मेनली कहते हैं चुनाव जो चिन्ह हैं वो भी आवंटित करते हैं इन नगर पालिकाओं और पंचायतों के लिए, ठीक है। तो ये काम किसका है? स्टेट इलेक्शन कमीशन का है। तो राइट आंसर एक और दो हो जाएगा, तीन क्या है इसमें विकल्प गलत है। नेक्स्ट है वर्तमान में राजस्थान के निर्वाचन आयुक्त है वो कौन है? तो वर्तमान में हमने देख ही लिया है कौन है निर्वाचन आयुक्त, श्री पंकज गुप्ता, डीबी गुप्ता, मधुकर गुप्ता और प्रताप कृष्ण लोहरा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? मधुकर गुप्ता है, ये वर्तमान में आपके राज्य के निर्वाचन आयुक्त हैं। और पीके जो लोहरा है ये आपको कमेंट करके बताना है कि पीके लोहरा कौन है, हमने पिछले सेशन में डिस्कस भी किया था इसके बारे में। नेक्स्ट है राजस्थान राज्य निर्वाचन द्वारा 19 नगर निकायों के लिए आम चुनाव कब संपन्न हुए, यानी कि पिछले जो आपके रिसेंटली जो इलेक्शन है आपके यूएलबी के, ये आपके कब है वो हुए थे? तो जनवरी फरवरी 2021, जनवरी फरवरी 22 या सितंबर अक्टूबर 2020, सितंबर अक्टूबर 2021। तो आपके यूएलबी के जो चुनाव हैं वो राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा इक्यानवे जो नगर निकाय हैं इनके लिए लास्ट जो आपके चुनाव हैं वो जनवरी फरवरी 2021 में आयोजित करवाए थे। वहीं पंचायतों के जो लिए जो लास्ट चुनाव है वो सितंबर अक्टूबर 2020 को है वो पंचायतों के लिए लास्ट इलेक्शन है वो कंडक्ट करवाया था। तो ये कभी कभार पूछ सकता है कि रिसेंटली आपके लास्ट इलेक्शन है इन्होंने कब कंडक्ट करवाए, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है असुमेलित विकल्प का चयन करें। प्रमुख आयोग और स्थापना वर्ष दिया हुआ है, इसमें कौन सा है वो असुमेलित है। राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग मार्च 2000, तो इसमें क्या है केवल आपको स्थापना जो फाउंडिंग ईयर है वो देखना है, स्थापना कब हुई उनकी।
राजस्थान लोक सेवा आयोग 20 अगस्त उन्नीस सौ उनचास, राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे। तो यहाँ पर अगर बात करें तो ना तो एक सही है, ना दो सही है और ना ही तीन सही है। यानी कि पूछा है असुमेलित इनकॉम्पिटिबल जो विकल्प है वो कौन से हैं, तो सभी इनकॉम्पिटिबल हैं, सभी आपके क्या हैं, गलत हैं, असुमेलित हैं। बात करें Rajasthan state human right commission की, तो Rajasthan state human right commission March 2000 में क्रियाशील हुआ था और ये आपका बन कब गया था, तो ये आपका 18 जनवरी 1999, जैसा कि हमने पिछले सेशन में डिस्कस किया था, 18 जनवरी 1999 को Rajasthan state human right commission का है वो गठन हो गया था। बात करें राजस्थान लोक सेवा आयोग की, तो राजस्थान लोक सेवा आयोग का विधिवत रूप से अस्तित्व है वो 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। 20 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को इसके लिए अध्यादेश जारी है वो किया था। और ये सवाल आरपीएससी ने एक दो बार पूछ भी लिया है कि राजस्थान लोक सेवा आयोग का गठन है वो कब किया गया था, जिसमें 20 दिसंबर जो आपका 20 अगस्त उन्नीस सौ उनचास है वो आपका क्या है, ज़्यादातर है वो गलत माना है। तो अगर आपने कहीं पढ़ा हो कि इसकी स्थापना 20 अगस्त उन्नीस सौ उनचास की हुई है तो ये बिल्कुल आप लोगों ने गलत पढ़ा है, ठीक है। तो आपसे ध्यान में रखेंगे कि राजस्थान लोक सेवा आयोग आरपीएससी की स्थापना है वो कब हुई थी, तो आरपीएससी की स्थापना हुई थी 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को इसकी है वो स्थापना हुई थी। तो ये इसकी स्थापना डेट है आरपीएससी की, ध्यान में आपको रखना है, ना कि 20 अगस्त उन्नीस सौ उनचास। राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग इलेक्शन जो कमीशन है ये हमने डिस्कस किया कि उन्नीस सौ बानवे में ना होकर के ये कब है, जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में इसका है वो गठन हुआ है। इसलिए सारे ही हमारे क्या है, इनकॉम्पिटिबल है, असंगत है, गलत है, ठीक है। तो ये बात आप लोगों को ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है ये आरएएस प्रारंभिक परीक्षा 2021 में पूछा गया सवाल है। राज्य निर्वाचन आयोग राजस्थान से संबंधित निम्नांकित कथनों पर आपको विचार करना है। क्या विचार करना है कि राज्य निर्वाचन आयोग राजस्थान का गठन दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ, बिल्कुल नहीं हुआ, गलत बात है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा, गलत हो जाएगा। दो नंबर है, एक सचिव होता है जो राज्य का मुख्य निर्वाचन अधिकारी होता है। It has a secretary who is also the chief electoral officer of the state. तो ये दो नंबर वाली बात सत्य है। इनका एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता है, यानी कि एक ये आपके सिंगल मेंबर कमीशन है, एक इसका मुख्य सचिव भी होता है जो राज्य का मुख्य निर्वाचन अधिकारी भी होता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, इसका एक सचिव भी होता है। जिस प्रकार से एक आपका लोकायुक्त का सचिव होता है, मानवाधिकार आयोग में सचिव होता है, उसी प्रकार से इसमें भी एक क्या होता है, सेक्रेटरी होता है। ये बात ध्यान में रखना है। बाकी इनके कई कर्मचारी इत्यादि होते हैं। चुनाव के समय जितने भी इनके कर्मचारी इत्यादि की जरूरत पड़ती है तो वो राज्यपाल है वो इनको मुहैया कराने का कार्य है वो करते हैं, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर इसमें क्या हो जाएगा, पूछा है कि राज्य निर्वाचन आयोग से संबंधित कथनों पर विचार करें और इसमें आपको कूट के माध्यम से देना है कि केवल एक सही है, केवल दो सही है, तो केवल इसमें क्या हो जाएगा, दो सही है, एक वाला गलत है। जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में इसका है वो गठन हुआ था, ना कि दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे में। तो गठन की बात करें तो जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे। नेक्स्ट है असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा प्रीवियस जो एग्जाम्स है उसमें ये सवाल है वो पूछा गया था। क्वेश्चंस है, राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग का गठन संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ट या दो सौ तैंतालीस के के अधीन अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे में है वो हुआ। राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग एकल सदस्यीय आयोग है जिसकी अध्यक्षता राज्य निर्वाचन आयुक्त द्वारा की जाती है। राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग का एक सचिव है जो राज्य का मुख्य निर्वाचन अधिकारी भी होता है। तो ये लगभग लगभग ऐसे ही इसी प्रकार के सवाल आपको पूछे जाते हैं। इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये आपका रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी स्थापना हुई थी दो सौ तैंतालीस के के तहत, ये तो ठीक बात है, लेकिन यहाँ पर है वो गड़बड़ है। राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग एकल सदस्यीय आयोग है, ये बिल्कुल सही बात है, जिसकी अध्यक्षता राज्य निर्वाचन आयुक्त द्वारा की जाती है, तो दो बिल्कुल राइट है। तीन है कि एक सचिव होता है मुख्य निर्वाचन अधिकारी, ये भी सही है, यानी कि बी और सी इसका राइट आंसर विकल्प नंबर है वो तीन हो जाएगा हमारा, बी और सी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, भारत में स्थानीय निकायों का चुनाव राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा करवाया जाता है। दो नंबर विकल्प है, राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति राज्य के राज्यपाल द्वारा की जाती है तथा उसे उसके पद से राज्यपाल उसी रीति से हटा सकता है जिस रीति से उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाते हैं। उपयुक्त में से कौन से कथन है वो सत्य हैं, तो इसमें देखना है आपको। तो देखिए इसमें एक नंबर जो बात है कि भारत में स्थानीय निकायों का चुनाव राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा कराया जाता है, ये बिल्कुल सत्य है। दो नंबर इसमें जो बात कही गई है कि राज्य निर्वाचन आयोग की नियुक्ति राज्य के राज्यपाल द्वारा की जाती है, यहाँ तक तो बिल्कुल सही है कि अपॉइंटमेंट तो गवर्नर करता है तथा उसे उसके पद से राज्यपाल उसी रीति से हटा सकता है जिस रीति से उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को हटाते हैं। तो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को राज्यपाल नहीं हटाते हैं, बल्कि कौन हटाते हैं, राष्ट्रपति हटाते हैं। तो निर्वाचन जो आयुक्त हैं उनको भी हटाने का अधिकार किसके पास में है, राष्ट्रपति के पास में है। राज्यपाल उनको अपॉइंट जरूर कर सकते हैं लेकिन रिमूव नहीं कर सकते। तो इसमें राइट आंसर विकल्प नंबर हमारा क्या हो जाएगा, केवल एक हो जाएगा इसका सही आंसर। लेकिन हटा किस रीति से सकते हैं, जिस रीति से हाई कोर्ट के जो आपका चीफ जस्टिस होता है उनको जिस रीति से हटाते हैं उसी रीति से आपका इन आयुक्त को है वो हटा या जा सकता है। ठीक है, नेक्स्ट है, यदि राजस्थान निर्वाचन आयुक्त अपना इस्तीफा देना चाहे तो वह अपना त्याग पत्र है वो किसको देंगे? तो इस्तीफा किसको देंगे? प्रधानमंत्री, राज्यपाल, राष्ट्रपति, मुख्यमंत्री। इसका जवाब मैं नहीं दूंगा, इसका जवाब है वो आपको देना है कमेंट सेक्शन के माध्यम से। इसका राइट आंसर है वो क्या होगा। तो आज के इस सेशन में बस इतना ही, बहुत छोटा सा टॉपिक था और हमने क्विकली इसको में समझने को इसके बारे में वो प्रयास किया। Thank you so much all of you. कल के सेशन में और महत्वपूर्ण और टॉपिक के साथ में है वो चर्चा करेंगे। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार, जय हिंद।